Welcome back traders, स्वागत है आप सबका और एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम scalping जीरो से लेकर एडवांस लेवल तक सीखेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आज के इस scalping course में हम क्या-क्या सीखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे कि scalping क्या होती है। उसके बाद हम देखते हैं कि हमें कहाँ-कहाँ scalping करनी चाहिए, कौन से stocks में करनी चाहिए और कौन से इंडेक्सेस में करनी चाहिए। उसके बाद हम देखेंगे बेस्ट टाइमिंग्स फॉर scalping. यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि नौ पंद्रह से लेकर साढ़े तीन के दरमियान आप कौन-कौन से टाइम पे scalping कर सकते हो और कौन सी scalping कर सकते हो। यहाँ पर मैंने scalping को दो तरह से डिवाइड किया है, एक होती है हाई वोलेटिलिटी scalping और दूसरी होती है लो वोलेटिलिटी scalping. ये चीज़ें मैं आपको आगे वीडियो में समझाऊंगा। उसके बाद हम देखेंगे टाइम फ्रेम्स फॉर scalping, हमें कौन-कौन सा टाइम फ्रेम यूज़ करना चाहिए अकॉर्डिंग टू सिचुएशन। अगर हाई वोलेटिलिटी होगी तो कौन सा टाइम फ्रेम यूज़ करेंगे, अगर लो वोलेटिलिटी होगी तो कौन सा टाइम फ्रेम यूज़ करेंगे, अगर सुबह का मार्केट होगा तो कौन सा टाइम फ्रेम यूज़ करेंगे, अगर दिन का मार्केट होगा तो कौन सा टाइम फ्रेम हम यूज़ करेंगे, उस पर भी हम बात करने वाले हैं। उसके बाद हम बात करेंगे कि आपको कितने कैपिटल की रिक्वायरमेंट है scalping ट्रेडिंग करने के लिए, यानी कि जिससे आपको एक अच्छा खासा प्रॉफिट हो। यहाँ पर मैं मिनिमम कैपिटल की बात करूंगा, मैक्सिमम आप जितना चाहे उतना यूज़ कर सकते हैं। फिर उसके बाद हम बात करेंगे स्ट्राइक प्राइस सिलेक्शन की, जो कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है scalping के लिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन होता है स्ट्राइक प्राइस सिलेक्शन करने के दौरान scalping ट्रेडिंग में। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूंगा कि जब एक्सपायरी नज़दीक होगी तब कौन सा स्ट्राइक प्राइस लेना है, जब वोलेटिलिटी हाई होगी तब कौन सा लेना है, जब लो वोलेटिलिटी होगी तब कौन सा स्ट्राइक प्राइस आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद हम बात करेंगे स्ट्रैटेजीज ऑफ scalping की, जिसमें मैं आपको दो तरीके की स्ट्रैटेजी सिखाऊंगा। एक होगी price action based scalping strategy और दूसरी होगी इंडिकेटर बेस्ड ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी। अब ये सीरीज़ मैं कंटिन्यू करूंगा तकरीबन दो तीन हफ्ते, ताकि आपको scalping पे एक अच्छी खासी ग्रिप आ जाए। चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। Scalping की अगर हम बात करें तो ये एक ऐसा trading style है जहां पर हम प्राइस के छोटे-छोटे मोमेंट्स को कैप्चर करते हैं for profit purposes. For example, अगर मार्केट में मैंने यहां पर बाई किया और मार्केट थोड़ा सा ऊपर चला गया और मैं यहां पर बुक कर रहा हूं, तो ये एक scalping है। नीचे आप चार्ट में देख सकते हैं, अगर मैंने यहाँ पर बाई किया, यहाँ पर एग्जिट किया, या एक दो मिनट के बाद ये एग्जिट किया, दो तीन सेकेंड्स के बाद एग्जिट किया, तो वो scalping है। यहाँ पर मैंने एक प्राइस मोमेंट पकड़ा, यहाँ पर एग्जिट किया, तो ये scalping है। यानी कि शॉर्ट में कहूँ तो scalping होती है जब हम प्राइस के छोटे-छोटे मोमेंट्स को कैप्चर करते हैं for profit purposes. Scalping trading में आपको कुछ रूल्स याद रखने होंगे। जो सबसे पहला रूल है कि आपको कब तक होल्ड करना चाहिए। इसका जो होल्डिंग पीरियड है वो कुछ सेकंड से लेकर मैक्सिमम 15 मिनट्स तक होता है। अगर आप उसके बाद भी होल्ड करना चाहते हो तो उसके लिए कंडीशन है कि आपके पहले ही प्रॉफिट्स होने चाहिए और फिर आप उन प्रॉफिट्स को ट्रेल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके प्रॉफिट्स नहीं है और आप ब्रेक इवन पे हो या लॉस पे हो तो आपको होल्ड नहीं करना चाहिए। और यहाँ पर और एक भी चीज़ होती है कि जैसे ही आपका स्टॉप लॉस हिट हुआ आपको क्विकली निकलना है। यहाँ पर होल्डिंग की कोई भी गुंजाइश नहीं होती है। प्रॉफिट आया निकलना है, लॉस आया निकलना है। दूसरा रूल जो आपको यहाँ पर याद रखना है वो है रिस्क टू रिवार्ड रेशो, यानी कि आप कितना लॉस दे रहे हो और उसके अगेंस्ट में आप कितने पॉइंट्स बुक करना चाहते हो, वो होता है risk to reward ratio. Minimum यहाँ पर सजेस्ट किया जाता है वन इस टू वन, जो कि फेमस भी है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप one is to one point five या वन इस टू टू तक जाए। वन इस टू थ्री तो रेयर होता है, उतना ज़्यादा आपको नहीं मिलेगा scalping में, लेकिन अगर आप होल्डिंग ट्रेड्स करते हो तो वन इस टू थ्री जो है वो ईजी होता है। वो भी मैं यहाँ पर आपको सिखाने वाला हूँ कि वन इस टू थ्री वाले बड़े ट्रेड्स हमें कौन से टाइम पे मिलते हैं। इसके बाद कैपिटल जो आपको ट्रेडिंग के लिए रिक्वायर्ड होगा, मिनिमम मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप थर्टी फाइव थाउजेंड के साथ ट्रेड करें ताकि आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो। वरना अगर आप पाँच हज़ार दस हज़ार से ट्रेड करोगे तो at the end of month आप देखोगे कि आपने सिर्फ ब्रोकरेज पे की है और आपका प्रॉफिट नहीं हुआ होगा। थर्टी फाइव थाउजेंड एक जेन्युइन कैपिटल है, मिनिमम रिक्वायरमेंट है, जहां से आपका अच्छा खासा प्रॉफिट होना शुरू हो जाएगा। आ, क्योंकि आज हर एक दिन पे एक्सपायरी होती है तो आपको जो प्रीमियम्स है वो सस्ते मिलेंगे और आप अच्छी क्वांटिटी से भी ट्रेड कर पाओगे। Scalping का एक उसूल होता है कि आपको अच्छी खासी क्वांटिटी से ट्रेड करना है। पचास क्वांटिटी से कोई भी scalping नहीं होगी, सौ क्वांटिटी से उतनी ज़्यादा scalping नहीं होगी। मिनिमम आपको तीन सौ से पाँच सौ क्वांटिटी तो लेनी ही पड़ेगी ताकि आपके अच्छे प्रॉफिट्स हो जाए। यहाँ पर आपका एक प्री डिफाइंड स्टॉप लॉस होना चाहिए, स्टॉप लॉस हिट हुआ तो आपको अपने ट्रेड से निकल जाना है, तो ये चीज़ याद रखना। इसके बाद आती है टाइमिंग्स फॉर ऑप्शन scalping, यानी कि सवा नौ से लेकर साढ़े तीन के दरमियान आपको कौन कौन से टाइम पे scalping करनी चाहिए। तो ये है कुछ टाइमिंग्स जहां पर आपको scalping करनी है। जो पहला टाइम है वो है नाइन फिफ्टीन से लेकर नाइन फोर्टी फाइव तक। ये एक हाई वोलाटाइल मार्केट होता है। जैसे कि मैंने आपको कहा था कि मैं आपको समझाऊंगा कि scalping दो तरीके से होती है, एक होती है हाई वोलाटाइल scalping, दूसरी होती है लो वोलाटिलिटी। तो हाई वोलाटिलिटी मार्केट का ही मतलब होता है जब मार्केट में अच्छे खासे बड़े मोमेंट्स आ रहे हो, एक डायरेक्शन में मोमेंट्स आ रहे हो। और दूसरी चीज़ अगर आपको इसको समझना है तो आप ऑप्शन चेन पे आईवी यानी कि इम्प्लाइड वोलाटिलिटी देख सकते हो। जब वो हाई होगी तो उस वक्त हम कहते हैं कि इस वक्त हाई वोलाटिलिटी ट्रेड्स है, प्रीमियम्स महंगे हैं क्योंकि वोलाटिलिटी ज़्यादा है, और ये ज़्यादातर होता है सवा नौ से नाइन फोर्टी फाइव के दरमियान। तो इस वक्त वही बंदा ट्रेड करेगा जो एक एक्सपीरियंस्ड बंदा होगा। यहाँ पर आपको क्विकली ट्रेड लेना है, थोड़ा सा गलत हो गया तो आपको एग्जिट करना है, यहाँ पर आपको वेट नहीं करना है। और एक बात, यहाँ पर गलती से भी होल्डिंग ट्रेड्स बनाने की कोशिश नहीं करना। यहाँ पर आप दोनों बहुत सीई एंड पीई खरीद सकते हो क्योंकि अभी डायरेक्शन जो है मार्केट की वो डिसाइड नहीं हुई होती है। फिर से मैं कहूँगा ये टाइमिंग जो है हाई वोलाटाइल टाइमिंग होती है, सिर्फ एक्सपीरियंस ट्रेडर्स के लिए ही सजेस्ट किया जाएगा। जो बिगनर्स है उनको मैं मिनिमम कहूँगा कि वो 9:45 के बाद ही मार्केट में आए, अगर वो अच्छे से ट्रेड करना चाहते हैं और वो मार्केट में सस्टेन होना चाहते हैं। यहाँ पर क्या होता है, एक तो मार्केट हाई वोलाटाइल होता है और यहाँ से अब डायरेक्शन मिलती है एक मार्केट को कि वो क्या ऊपर जाना चाहता है या नीचे जाना चाहता है या एक साइडवेज मार्केट बनना चाहता है। तो ये जो टाइम है यहाँ पर डिसाइड करता है मार्केट की कितना बड़ा मूवमेंट आएगा। इस दौरान आपको अच्छे खासे बड़े ट्रेड्स मिलेंगे, one is to three ratio वाले, वन is to two ratio वाले। 9:15 से लेकर 9:45 जो टाइमिंग है वहाँ पर हाई रिस्क हाई रिवार्ड होता है। 9:45 से 11 के बीच में ये low risk high reward trades होते हैं। तो मैं ज़्यादातर यही खुद प्रेफर करता हूँ और मैं बिगनर्स के लिए ये सजेस्ट करूँगा कि आप इस टाइम फ्रेम पे एनालिसिस बहुत ज़्यादा किया करें। इसके बाद और एक टाइमिंग होती है 11 ए एम से लेकर साढ़े बारह या डेढ़ बजे तक। कभी कभार क्या होता है कि साढ़े बारह तक मोमेंट्स आ जाते हैं और कभी कभार क्या होता है कि डेढ़ बजे तक ये रुक जाता है। तो ये लो वोलाटाइल मार्केट होता है, यहाँ पर भी आप बहुत सी और पी खरीद सकते हो। जो सवा नौ वाला मार्केट है वहाँ पर भी आप सी पी कर सकते हो, लेकिन जो 9:45 से 11 बजे तक का ट्रेड है वहां पर आपको डायरेक्शन ट्रेड, या तो आपको सी में जाना है या तो आपको पी में जाना है, क्योंकि यहाँ पर मार्केट ही डायरेक्शन डिसाइड होती है। उसके बाद 11 से डेढ़ बजे तक आप फिर से कर सकते हो सी और पी। यहाँ पर आपको छोटे छोटे टारगेट्स बुक करने पड़ेंगे क्योंकि यहाँ पर उतने ज़्यादा बड़े मोमेंट्स एक्सपेक्टेड नहीं होते हैं। तो पहला वाला हाई रिस्क हाई रिवार्ड, दूसरा वाला लो रिस्क हाई रिवार्ड, ये होता है लो रिस्क लो रिवार्ड वाला जोन। उसके बाद फिर से एक टाइमिंग आती है डेढ़ बजे से साढ़े तीन के दरमियान, ये होता है सेकेंड ट्रेडिंग सेशन। ये इस वाले टाइमिंग का रेप्लिका होता है, यानी कि इसमें भी आपको लो रिस्क हाई रिवार्ड वाले ट्रेड मिलेंगे और आपको डायरेक्शनल ट्रेड्स लेने होंगे। लेकिन कभी कभार क्या होता है कि मार्केट अजीब तरह से बिहेव करता है। मैं उन दिनों की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर एक जनरल बात कह रहा हूँ कि ज़्यादातर टाइम्स मार्केट क्या आपको दिखा देता है। तो ये टाइमिंग्स आप याद रखना, इसी हिसाब से आप दो सेशंस चूज़ कर लो और उन्हीं दो सेशंस में आप ट्रेड करते हो, या तो 9:15, 9:45 और 9:45 और 11 के बीच में ट्रेड करो, या तो आप इस सेकंड वाले हाफ में ट्रेड कर सकते हो। लेकिन दिन भर स्क्रीन के सामने नहीं रहना है, क्योंकि अगर आप सुबह प्रॉफिट करोगे तो सेकंड हाफ में वो सारा कुछ गवा दोगे और अपना भी लॉस कर जाओगे। तो यहाँ पर आपको दो ही ट्रेड सेशन जो है लेने हैं, आप ये और ये ले सकते हैं, आप ये और ये ले सकते हैं, लेकिन पूरे दिन आप मार्केट में ट्रेड नहीं कर सकते। Scalping के बहुत सारे रूल्स होते हैं, अगर आपको लॉन्ग टर्म में सस्टेन करना है तो आपको इन रूल्स पे ध्यान देना होगा। अब हम देखते हैं कि best time frames for option scalping कौन कौन सी है। तो अगर हम ऑप्शन ट्रेडिंग में scalping की बात कर रहे हैं तो इसके लिए जो बेस्ट टाइम फ्रेम्स होंगे वो होगा 5 मिनट्स, 3 मिनट्स और 1 मिनट का टाइम फ्रेम। लेकिन यहाँ पर भी थोड़े रूल्स होंगे कि कौन से मार्केट में और कौन सी टाइमिंग के दौरान कौन सा टाइम फ्रेम हम यूज़ करेंगे, तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। सवा नौ से नौ पैंतालीस के बीच में आपको 1 minute time frame, 3 minute time frame और 5 मिनट्स टाइम फ्रेम आप यूज़ कर सकते हो। ये सिर्फ एडवांस्ड लेवल स्कैल्पर्स के लिए होगा। जैसे कि मैंने इससे पहले भी आपको कहा कि 9:15 और 9:45 के बीच में सिर्फ एडवांस्ड लेवल के स्कैल्पर्स ही ट्रेड करेंगे, लेकिन अगर आप एक बिगनर ट्रेडर हो तो आप 9:45 के बाद ही मार्केट में आएंगे। 9:45 से 11 के बीच में बात करें तो यहाँ पर क्योंकि मार्केट जो है एक डायरेक्शन बनाता है, अगर आप 1 मिनट का टाइम फ्रेम खोलेंगे तो वो आपको ब्लफ कर सकता है और आपको गलत डायरेक्शन दिखा सकता है। इसलिए यहाँ पर जो सजेशन रहेगी वो होगा 3 मिनट्स टाइम फ्रेम और 5 मिनट्स टाइम फ्रेम। अगर आपको होल्डिंग का ट्रेड करना है तो आपको 5 मिनट्स टाइम फ्रेम पे ही देखना है, लेकिन अगर आप एक एडवांस्ड लेवल के स्कैल्पर हो या एडवांस्ड लेवल के ट्रेडर हो तो आप 1 मिनट का चार्ट यूज़ कर सकते हो एंट्रीज के लिए। लेकिन अगर आप एक बिगनर हो या नॉर्मली ट्रेड करते हो तो आपको 3 मिनट्स और 5 मिनट्स का ही चार्ट यूज़ करना है। उसके बाद आता है 11 टू साढ़े बारह या, या 1:30 बजे तक का चार्ट। तो इसमें आपको सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट्स का टाइम फ्रेम यूज़ करना है। अगर मार्केट में एक डायरेक्शन है, अगर मार्केट में एक मोमेंट अच्छा खासा आ रहा है तो आप 3 मिनट्स और 5 मिनट्स के साथ जा सकते हो। लेकिन अगर मार्केट में वॉलेटिलिटी कम है, मार्केट रुका हुआ है, तो आप सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट्स का ही टाइम फ्रेम यूज़ करेंगे। इस टाइम फ्रेम के बीच में क्या होता है कि जो 1 मिनट का चार्ट है वो बहुत ज़्यादा ब्लफ करता है, बहुत ज़्यादा गलत डायरेक्शन दिखाता है। लेकिन जब हम उसी को 5 मिनट्स टाइम फ्रेम पे देखेंगे तो वो हमें विक्स दिखाएगा और वो हमें सेफ रखेगा गलत ट्रेड लेने से। इसलिए यहाँ पर सजेस्ट किया जाएगा कि 5 मिनट्स का ही चार्ट आप यूज़ करें। और ये सजेशन है कि यहाँ पर बिगनर्स भी ट्रेड कर सकते हैं और एडवांस लेवल के स्कैल्पर्स भी ट्रेड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको लो रिस्क लो रिवार्ड मिलेगा। यहाँ पर आपको क्विकली प्रॉफिट्स बुक करने हैं। फॉर एग्जांपल निफ्टी की बात करूँ तो 5 से 7 पॉइंट या 10 पॉइंट लेके आपको क्विकली निकल जाना है। यहाँ पर होल्ड करने की बिल्कुल भी गलती नहीं करना, वरना आपका थीटा डीके हो जाएगा और जिससे आपके लॉसेस हो जाएंगे। इसके बाद आता है 1:30 बजे से 3 बजे का टाइम फ्रेम या 3:30 तक का टाइम फ्रेम। तो इसमें आपको क्या करना है, क्योंकि इसमें मार्केट जो है वो डायरेक्शन रिवर्स भी कर सकता है, डायरेक्शन कंटिन्यू भी कर सकता है, लो वॉलेटिलिटी भी दिखा सकता है या एक नए स्विंग्स की फॉर्मेशन करता है। तो यहाँ पर आप 1 मिनट भी टाइम फ्रेम यूज़ करोगे, 3 मिनट भी, 5 मिनट भी। बिगनर के लिए सजेशन है कि 3 मिनट्स और 5 मिनट्स यूज़ करें। एडवांस्ड लेवल के लिए यही सजेशन रहेगी कि आप 1 मिनट को सिर्फ और सिर्फ एंट्री के लिए यूज़ करें, बाकी एनालिसिस आप 3 मिनट्स और 5 मिनट्स के चार्ट पर ही करें। इसके बाद आता है कि अब आपको कौन से इंडेक्सेस या स्टॉक्स में ऑप्शन scalping करनी चाहिए। वैसे तो आप इन सब में कर सकते हो, चाहे वो nifty50 हो, बैंक निफ्टी हो, निफ्टी मिड कैप हो, फिन निफ्टी हो, बैंक एक्स हो या सेंसेक्स, आप सब में ऑप्शन scalping कर सकते हो। लेकिन ज़्यादा सजेशन रहेगी कि आप बैंक निफ्टी में करें, आप सेंसेक्स में करें, जब हाई वॉलेटिलिटी होगी तो आप nifty50 में करें और एक्सपायरी के दिन आप यहाँ फिन निफ्टी में भी कर सकते हो। फिन निफ्टी में ज़्यादातर मार्केट जो है वो ब्लफ करता है, इसलिए उतनी ज़्यादा सजेशन नहीं रहेगी। नॉर्मली सजेशन रहेगी निफ्टी, बैंक निफ्टी और सेंसेक्स। मिड कैप में भी आप कर सकते हो, तो वो आप पे डिपेंड करेगा। इसके बाद है स्टॉक्स जिनमें आप scalping कर सकते हो। तो ये है एक लिस्ट मैंने बनाया है जिनमें आप अच्छे से ऑप्शन scalping कर सकोगे, क्योंकि इन स्टॉक्स में जो है एक अच्छा खासा मोमेंट आता है प्राइसेस में, तो आपको अच्छा खासा रिस्क टू रिवार्ड भी मिल जाएगा। तो ये था कि आपको किन इंडेक्सेस और किन स्टॉक्स के ऑप्शंस में scalping करनी है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है कि हमने फिर से अपने चैनल की मेंबरशिप ऑन कर ली है, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हो, जिससे आपको ये फ़ायदा मिलेगा कि आप मेंबरशिप वीडियोस देख पाओगे और आपको सारे वीडियोस के पीडीएफ नोट्स मिलेंगे जो भी हमने आज तक इस चैनल पे अपलोड किए हैं। और हर संडे आपका एक लाइव क्लास होगा जिसकी लिंक आपके व्हाट्सएप नंबर पे सेंड की जाएगी। जैसे ही आप मेंबरशिप ज्वाइन करोगे तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करना। और अगर आप एडवांस्ड लेवल का प्राइस एक्शन खरीदना चाहते हो, उस कोर्स की भी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, जिसकी कोर्स ड्यूरेशन साढ़े नौ घंटे है। वैलिडिटी अभी हमने लाइफ टाइम रखी है। अभी आप कूपन कोड PHYZAN15 यूज़ कर सकते हो 15% Discount के लिए। इस वैलिडिटी और इस प्राइस को फ्यूचर में चेंज किया जाएगा, 15-16 दिन के बाद प्राइसेस को इंक्रीज़ किया जाएगा और वैलिडिटी हम 6 महीने रखेंगे या एक साल रखेंगे। तो अभी बेस्ट टाइम है कोर्स खरीदने का, अभी जो भी खरीदेगा उसकी वैलिडिटी जो है वो लाइफ टाइम रहेगी। इसके बारे में भी अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप इसी व्हाट्सएप नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हैं, तो आपकी सारी क्यूरीज को रिजॉल्व किया जाएगा। और कोर्स देखने के समय अगर आपको कोई भी डाउट आए तो आप इसी व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं या हमें कॉल भी कर सकते हैं। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं स्ट्रैटेजीज फॉर ऑप्शन scalping कि scalping में हम कौन-कौन सी स्ट्रैटेजीज यूज़ करते हैं। जो सबसे पहली स्ट्रैटेजी हम देखने वाले हैं ये होगी प्राइस एक्शन की स्ट्रैटेजी, जिसका नाम है ट्रेंड कंटिन्यूएशन मोमेंटम स्ट्रैटेजी। यानी कि एक तो इसमें हम ट्रेंड की कंटिन्यूएशन देखेंगे, अगर अप ट्रेंड चल रहा है तो मैं अप ट्रेंड की ही डायरेक्शन में ट्रेड लूंगा, अगर डाउन ट्रेंड चल रहा है तो मैं डाउन ट्रेंड की ही डायरेक्शन में ट्रेड लूंगा। यहाँ पर मोमेंटम का मतलब है कि उसके बाद मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि एक फास्ट मूव आएगा। तो ये चीज़ याद रखना। इस स्ट्रैटेजी को हम यूज़ करेंगे 3 मिनट्स के टाइम फ्रेम पर और 5 मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। 1 मिनट टाइम फ्रेम पर ये बहुत बार फेल हो जाती है। 1 मिनट टाइम फ्रेम पर आपको इसको यूज़ करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। और इस स्ट्रैटेजी आप तभी यूज़ करोगे जब हाई मोमेंटम होता है, जो कि सवा नौ से पौने दस के बीच में होता है और पौने दस से ग्यारह के बीच में होता है। फिर ग्यारह से डेढ़ बजे तक आप ये चीज़ यूज़ नहीं करोगे जब लो मोमेंटम होगा, और उसके बाद आप फिर से ये चीज़ यूज़ कर सकते हो। तो इस स्ट्रैटेजी में आपको क्या देखना है, जैसे ही सुबह मार्केट खुला आपको दिख रहा है कि प्राइसेस जो है वो ऊपर जा रहे हैं, ऊपर जा रहे हैं, तो आपको पता है कि हम डायरेक्टली इन कैंडल्स में कूद नहीं सकते, क्योंकि कभी कभार क्या होता है कि पहले वॉलेटिलिटी हाई होती है, हम ट्रेड में घुस जाते हैं, फिर मोमेंटम कम होता है और वॉलेटिलिटी भी कम होती है, जिससे हमारे लॉसेस हो जाते हैं। तो यहाँ पर हम डायरेक्टली इन कैंडल्स में नहीं घुस सकते। तो यहाँ पर आपको क्या देखना है, जैसे ही आपको दिखे कि प्राइसेस जो है वो ऊपर की डायरेक्शन में जा रहे हैं और इसके बाद आपको दिख रहा है कि 1, 2 या 3 रेड कैंडल्स आ रहे हैं या 4 भी हो सकते हैं, इससे ज़्यादा हम नहीं देखते हैं। तो यहाँ पर क्या आपको करना है कि इन कैंडल्स के हाई पे आपको एक ट्रेंड लाइन मार्क करनी है और जैसे ही इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो जाएगा एक ग्रीन कैंडल की हेल्प से, तो यहाँ पर आप अपनी बाइंग की पोजीशंस बना सकते हो और यहाँ पर इसी कैंडल के लो के नीचे आपका स्टॉप लॉस होगा। तो इसमें आपका जो एक्सपेक्टेड रिस्क टू रिवार्ड होगा वो होगा वन इज टू वन से लेकर वन इज टू टू तक। यहाँ पर आप वन इज टू थ्री के टारगेट्स के लिए नहीं जाएंगे। तो ये है पहली सिचुएशन। दूसरी सिचुएशन में क्या हो सकता है कि प्राइसेस जो है वो ऊपर जा रहे हैं और एक ही बड़ा सा कैंडल बना या दो बड़े कैंडल बने या तीन भी बन सकते हैं, चार भी बन सकते। और उसके बाद क्या हो रहा है कि एक ही रेड कैंडल बना है, यहाँ पर दो तीन या चार रेड कैंडल्स नहीं बने हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इन्हीं कैंडल्स के हाई पे आपको एक रेजिस्टेंस मार्क करनी है और जैसे ही उस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हो जाएगा with the help of a green candle, तो यहाँ पर आप अपनी बाइंग की पोजीशंस बना सकते हो और इन्हीं कैंडल्स में जो भी इसका लो होगा तो यहाँ पर आप अपना स्टॉप लॉस रख सकते हो। ये तभी वर्क करेगा जब वेरी हाई मोमेंटम होगा। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, इस तरीके से आपको ट्रेड करना है। इस चीज़ को हम बुल फ्लैग पैटर्न भी कहते हैं। अगर आपको यहाँ पर समझ नहीं आया तो इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है, तो उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में रख दूंगा। और इसी का उल्टा डाउन ट्रेंड के लिए होगा कि एक रेड कैंडल बना बड़ा सा, दूसरा बड़ा रेड कैंडल बना, दो तीन बन सकते हैं, चार भी बन सकते हैं, ज़्यादातर एक दो या तीन ही बनते हैं। हाँ, और इसके बाद क्या हो रहा है, इसके रिट्रेसमेंट में ग्रीन कैंडल एक दो तीन या चार बन रहे हैं। तो यहाँ पर भी आपको इनके लॉज पे एक ट्रेंड लाइन मार्क करनी है और जैसे ही इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो जाएगा with the help of a red candle, तो आपको यहाँ पर एंट्री बनानी है। यहाँ पर भी आपका रिस्क टू रिवार्ड जो है वन इज टू वन या वन इज टू टू होता है। इस चीज़ को हम बियर फ्लैग पैटर्न भी कहते हैं। यहाँ पर भी आपका स्टॉप लॉस इस कैंडल का हाई होता है या पिछले ग्रीन कैंडल का हाई होता है, या आप उससे थोड़ा ऊपर रख सकते हो। लेकिन यहाँ पर ये चीज़ याद रखना, अगर आपका स्टॉप लॉस क्विकली हिट हो रहा है वोलेटिलिटी की वजह से तो आपको ट्रेड से निकल जाना है, यहाँ पर वेट करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। और इसी तरह से क्या हो सकता है कि कभी कभार एक एक बड़ा रेड कैंडल बन सकता है, दो रेड कैंडल बन सकते हैं, फिर उसके अगेंस्ट में रिट्रेसमेंट में सिर्फ एक ही ग्रीन कैंडल बन सकता है। तो यहाँ पर क्या आपको करना है, यहाँ पर आपको सपोर्ट ड्रा करना है। एक ग्रीन कैंडल आएगा डाउन ट्रेंड में तो सपोर्ट ड्रा करना है, एक रेड कैंडल आएगा अप ट्रेंड में तो रेजिस्टेंस ड्रा करनी है, दो तीन रेड कैंडल या ग्रीन कैंडल आएंगे तो वहां पर आपको ट्रेंड लाइन मार्क करनी है, बहुत up trend and down trend में। तो यहाँ पर अब आपको क्या करना है, जैसे ही इस सपोर्ट का ब्रेकडाउन हो जाएगा with the help of a red candle, तो यहाँ पर आपको अपनी एंट्रीज बना लेनी है। तो इस स्ट्रैटेजी की जो वर्किंग प्रोबेबिलिटी है वो तकरीबन 70 से 85% है। ये बहुत ज़्यादा काम करती है, खासकर ट्रेंडिंग मोमेंट्स के दौरान और ट्रेंड रिवर्सल के भी दौरान। ये चीज़ आपको ज़्यादा से ज़्यादा दिन में एक दो बार यूज़ करनी है, उससे ज़्यादा यूज़ नहीं करनी है। For example market down trend में जा रहा है तो आप दो बार इस पैटर्न को ट्रेड करोगे, लेकिन फिर अगर ट्रेंड रिवर्स हुआ तो यहाँ पर भी आप फिर एक दो बार इसको ट्रेड कर सकते हो। लेकिन अगर कंटिन्यूएशन हुई तो कंटिन्यूएशन में ज़्यादा से ज़्यादा दो या तीन बार, उससे ज़्यादा आपको ट्रेड नहीं करना। चलिए अब हम इसको प्रैक्टिकल चार्ट पे देखते हैं। तो ये रिसेंट के मार्केट्स है, यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्केट पहले नीचे गिरा है, नीचे गिरा फिर ऊपर आया। अब देखो पहले मार्केट सीधे ही ऊपर गया, यहाँ पर एक पैटर्न की फॉर्मेशन हुई। अब देखो बड़े से ग्रीन कैंडल्स, उनके अगेंस्ट के रिट्रेसमेंट में रेड कैंडल्स हमें मिले। तो यहाँ पर कितने बने हैं, एक दो तीन चार। तो इस पर हम एक ट्रेंड लाइन मार्क कर सकते हैं, कभी कभार पाँच भी आ सकते हैं, उससे ज़्यादा हम नहीं देखते हैं। उसके बाद आप बड़े से ग्रीन कैंडल्स और फिर एक ही रेड कैंडल बना, तो यहाँ पर मैं रेजिस्टेंस मार्क कर सकता था। जैसे ही रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट हुआ, फिर आप देखो प्राइसेस में कितना बड़ा मोमेंट आया। यहाँ पर भी एक ही रेड कैंडल बना, तो इस पर एक रेजिस्टेंस मार्क की जाएगी, इसके ऊपर सीधे ही प्राइसेस गए हैं। तो ये देखिए कितना ज़्यादा वर्क करता है। इसी के अगेंस्ट में आप देखिए मार्केट नीचे जा रहा था, इसके अगेंस्ट में प्राइसेस जो है वो फिर ग्रीन कैंडल्स बनाए, एक दो और तीन। तो यहाँ पर मैं एक ट्रेंड लाइन मार्क करूंगा नीचे की तरफ। जैसे ही इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ है, आप देखिए मार्केट कंटिन्यूअसली नीचे की डायरेक्शन में आया है। ये साइडवेज मार्केट है, साइडवेज मार्केट में ये चीज़ आपको नहीं देखनी है। तो यहाँ पर मैंने पहले ही आपको कहा कि जब हाई वोलेटिलिटी होगी, मार्केट्स में अच्छे खासे मोमेंट्स आएंगे, तब आप ये चीज़ यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर देखिए ये साइडवेज मार्केट है, तो कोई भी चीज़ आपको देखने की ज़रूरत नहीं है, बस ट्रेंड कंटिन्यूएशन और ट्रेंड रिवर्सल के दौरान आप ये देख सकते हो। तो यहाँ पर आप देखिए मार्केट जो है वो कंटिन्यूअसली नीचे की डायरेक्शन में आया है, फिर यहाँ पर एक ही ग्रीन कैंडल बना है और यहाँ पर आपको पता है कि सपोर्ट ड्रा करना है। जैसे ही सपोर्ट का ब्रेकडाउन होगा, यहाँ पर आप अपनी एंट्रीज बना सकते हैं। यहाँ पर भी एक ही ग्रीन कैंडल बना है, तो जैसे ही लो का ब्रेकडाउन होगा तो यहाँ पर भी आप अपनी एंट्रीज बना सकते हैं। इन ट्रेड्स में आपको इजीली वन इस टू वन या वन इस टू टू तक के टारगेट्स मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर आपको होल्ड करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसका प्राइमरी मकसद यही है कि जैसे ही आप एंट्री करोगे तो आप एक अच्छा खासा मोमेंटम एक्सपेक्ट करोगे। ये देखो यहाँ पर लो वोलेटाइल और अनहेल्दी कैंडल्स बन रहे हैं, तो यहाँ पर ये चीज़ एप्लीकेबल नहीं होगी। तो पहला ही रूल था कि बड़े कैंडल्स बनने चाहिए, उनके अगेंस्ट में छोटे कैंडल्स दो तीन या एक ही बन सकता है, फिर हम ट्रेड करते हैं। यहाँ पर आप देखिए मोमेंट जो है वो कंटिन्यूअस हुआ, पहला बड़ा कैंडल फिर ऊपर गया और यहाँ पर एक ही रेड कैंडल की फॉर्मेशन हुई, फिर दूसरा। तो यहाँ पर देखो पहले तो हम इस पर एक रेजिस्टेंस मार्क करते, फिर यहाँ पर क्या हुआ कि इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट जल्दी नहीं हुआ, फिर यहाँ पर जो है मार्केट रुक गया, तो यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन की फॉर्मेशन होगी और जैसे ही इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ यहाँ पर आप एंट्री अपनी ले सकते थे। तो ये ट्रेड भी हमारा सक्सेसफुल हुआ है। यहाँ पर कोई ट्रेड नहीं बनता। यहाँ पर आप देखिए मार्केट जो है कंटिन्यूअसली ऊपर गया, तो इस रेजिस्टेंस के बाद आपका यहाँ पर ट्रेड बन सकता था, जो कि हमारा फिर से सक्सेसफुल हुआ है। यहाँ पर साइडवेज मार्केट है, यहाँ पर भी देखें आप प्राइसेस जो है वो नीचे आ रहे थे, फिर एक ही ग्रीन कैंडल बना, लेकिन इसकी जो विक है वो बहुत ज़्यादा नीचे थे, तो आपको यहाँ तक तो वेट कम से कम करना ही करना था। जब तक ना ये ब्रेकआउट इसका होता आप ट्रेड नहीं ले सकते थे। फिर आप देखो कंटिन्यूअस प्राइस ऊपर गए, यहाँ पर एक दो तीन चार छोटे छोटे कैंडल्स बने, तो इन पे हम एक ट्रेंड लाइन मार्क कर सकते हैं। जैसे ही प्राइसेस ऊपर गए तो आप ट्रेड ले सकते थे, तो यहाँ पर भी आपका प्रॉफिट हुआ। एक बड़ा सा ग्रीन कैंडल, उसके अगेंस्ट में छोटा रेड कैंडल, तो इस पे हम एक रेजिस्टेंस मार्क करेंगे।
जैसे ही प्राइस उसके इस रेजिस्टेंस के ऊपर जाएगा हम ट्रेड ले सकते थे। अब देखो आपको यहाँ पर वन इस टू टू और वन इस टू वन के टारगेट्स तो ईजिली मिलते हैं। अगर मैं पॉइंट्स की बात करूँ तो निफ्टी में इसमें टेन से ट्वेंटी पॉइंट्स ईजिली मिल जाते हैं और बैंक निफ्टी की बात करूँ तो वहाँ पर आपको ईजिली ट्वेंटी फाइव से फोर्टी पॉइंट्स ईजिली मिल जाएंगे। तो इस चीज़ को आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करो और आप देखो कि ये कितनी बार वर्क कर रहा है और मुझे कमेंट सेक्शंस में बताना कि आपको ये चीज़ इससे पहले पता थी। इसके बाद अगर हम बैंक निफ्टी में आए तो बैंक निफ्टी में भी आप किसी भी रैंडम दिन का चार्ट खोल सकते हो। यहाँ पर आप देखो प्राइसेस ऊपर जा रहे थे, बड़े से ग्रीन कैंडल बना के फिर अगेंस्ट में रेड कैंडल बने, एक दो, तो बीच में कभी-कभी ग्रीन कैंडल भी आ सकता है। अगर ये ब्रेकआउट नहीं दे रहा है तो आप इस पे भी ट्रेंड लाइन मार्क कर सकते हो। जैसे ही ब्रेकआउट हुआ आप यहाँ पर ट्रेड ले सकते थे और आपका जो स्टॉप लॉस था वो यहाँ होता। और आप देखो इसके अगेंस्ट में आपको कितना बड़ा टारगेट मिला है। तो सिंपल सी स्ट्रैटेजी है, आपको सिंपली यूज़ करना है, लेकिन इन चीज़ों को कॉम्प्लिकेटेड नहीं बनाना है। जब मार्केट आपको दिख रहा है कि लो वोलेटाइल है, जो मैंने टाइमिंग्स आपको बता दी, तब आपको यूज़ नहीं करना है। खासकर ग्यारह बजे से साढ़े बारह या एक के बीच में कभी भी यूज़ नहीं करना है, क्योंकि आप ट्रैप हो जाओगे। जैसे यहाँ पर देखो आप प्राइसेस ऊपर गए, यहाँ पर एक बुल फ्लैग बन रहा था, अगर मैं इसके ब्रेकआउट पे लेता अगले ही पल मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ। लेकिन आप टाइमिंग देखो ग्यारह चालीस है इस वक्त टाइमिंग, तो मैंने पहले ही कहा लो वोलेटिलिटी होगी तो उस दौरान आपको ये चीज़ें वर्क नहीं करेगी। उसके बाद आप देखो यहाँ पर दो बज गए, यहाँ पर आप देखो बुल फ्लैग की फॉर्मेशन, जैसे ही ब्रेकआउट हुआ तो एक क्विक मोमेंटम मुझे मिला, तो यहाँ वर्क करेगा। लेकिन अगर आप इसको डेढ़ बजे से पहले या साढ़े बारह से पहले यूज़ करोगे ग्यारह बजे के दरमियान, तो ये बहुत ज़्यादा आपको ब्लफ करेगा और आपके स्टॉप लॉस खाएगा। यहाँ पर आप देखो प्राइसेस नीचे आ रहे थे, यहाँ पर बियर फ्लैग की फॉर्मेशन, तो इसने भी वर्क किया। यहाँ पर आप देखो प्राइसेस ऊपर जा रहे थे, bull flag formation, bull flag formation. तो ये ईजी टू ट्रेड होता है, आप इसे आसानी से ट्रेड कर सकते हो और आप इसको आसानी से ढूंढ भी सकते हो। लेकिन जब मार्केट लो वोलेटिलिटी में होगा जैसे कि यहाँ पर, उस वक्त आप इस स्ट्रैटेजी को यूज़ नहीं करोगे। इस मार्केट के लिए जो स्ट्रेंथ और वीकनेस की स्ट्रैटेजी होती है वो मैं अगले वीडियो में आपको सिखा दूंगा। फिर से आप यहाँ पर देखिए प्राइसेस नीचे आए, फिर से डायरेक्टली ऊपर गए कि जो बंदे इस कैंडल में घुसे होंगे टॉप पे, उनका स्टॉप लॉस इसने वोलेटिलिटी में खाया होगा, डिके हुआ होगा बहुत तेज। इसलिए मैं यहाँ पर आपको डायरेक्टली कहता हूँ कि ग्रीन कैंडल में कभी भी डायरेक्टली नहीं घुसना है, पहले एक रिट्रेसमेंट का कम से कम वेट करो। यहाँ पर आप उसके बाद देखो एक, एक ही रेड कैंडल बना तो हम इसका टॉप मार्क करते, और यहाँ पर क्या हुआ कि नीचे यहाँ पर मेरा स्टॉप लॉस होता, और जैसे ही ब्रेकआउट हुआ अब देखो प्राइस में कितना बड़ा मोमेंटम आया। सिंपल सा लॉजिक है, सिंपल ट्रेड है, बस वेट करना है मार्केट में, कहीं भी नहीं घुस जाना है। तो इसकी जो एक्यूरेसी है जो मैंने पहले ही कहा वो सेवेंटी परसेंट से एटी फाइव परसेंट तक है। ये बहुत ज़्यादा काम करती है, लेकिन तभी जब हाई वोलेटिलिटी मार्केट होता है और जब आपको बड़े ट्रेड्स मिलने की संभावना ज़्यादा होती है। तो इस चीज़ को याद रखना और इसको बहुत ज़्यादा आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर हम रैंडमली और कोई चार्ट खोलें जैसे कि फिन निफ्टी, तो फिन निफ्टी में भी आप देख सकते हो प्राइसेस ऊपर गए, बुल फ्लैग की फॉर्मेशन, यहाँ पर देखो बुल फ्लैग की फॉर्मेशन, यहाँ पर बियर फ्लैग की फॉर्मेशन। तो इजीली आपको ट्रेड मिलेंगे, कहीं भी मिलेंगे, कभी भी मिलेंगे। यहाँ पर आप देखो मार्केट नीचे आ रहा था, एक ही ग्रीन कैंडल बना तो मैं सपोर्ट बनाता, ब्रेक डाउन हुआ तो मुझे एक अच्छा खासा मोमेंट यहाँ पर मिला। तो बस आपको ये चीज़ याद करनी, पहले इसको प्रैक्टिस करना है और आपको इसकी टाइमिंग्स याद रखनी है कि दिन के किस किस टाइमिंग के दौरान ये ज़्यादा बनते हैं। फिर आपको ये चीज़ ट्रेड करना बहुत ईजी हो जाएगा। और इसमें जो आपका एक्सपेक्टेड are to are होगा यानी कि रिस्क टू रिवार्ड रेशो, वो मिनिमम वन इस टू वन होगा और मैक्सिमम आप वन इस टू टू तक जा सकते हैं। उसके बाद आप ट्रेल कर सकते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। आपको बहुत कम बार जो है वन इस टू थ्री मिलेगा, लेकिन कभी कभार जो है वन इस टू थ्री भी मिल जाता है ईजिली। अभी इस scalping course के पार्ट वन में बस इतना ही हम पढ़ेंगे। जो पार्ट सेकंड आने वाला है उसमें हम sideways market strength based strategy cover करेंगे, स्ट्राइक प्राइस सिलेक्शन देखेंगे, 200 S M A scalping strategy देखेंगे, ट्रेंड रिवर्सल या जिसे हम कंट्रा डायरेक्शन scalping strategy है वो भी सीखेंगे, और कुछ टाइमिंग बेस्ड स्ट्रैटेजीज होती है जैसे कि 9:15, 9:30, 10:15 और 3 पी एम स्ट्रैटेजी ये भी देखेंगे, और R S I scalping strategy देखेंगे। और भी बहुत सारे टॉपिक्स जो है वो आगे ऐड किए जाएंगे। तो फिलहाल के लिए आप इस scalping course के पहले पार्ट को मास्टर कीजिए और अगले पार्ट्स देखने के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। आप हमारे Telegram को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में होगी, और चैनल की मेंबरशिप और price action course को देखना ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।